हेलो फ्रेंट्स मैं डॉक्टर सुरिंजर वर्मा आपका प्रप्टिशेर पर स्पागत करता हूँ दोस्तों आज कल की भागवर की जिन्नी में हर को इचाहता है कि उसका समय बचे और इसी समय को बचाने के चकर में कई बार वो अपनी सेर के साथ खिलवार वहते हैं जैसा कि यामतों पर देखा जाता है कि गरहनी सुबा के समय ही खाने में सब्री जो काम है बस्तों बना लेती है ताकि बहुत पैर को भी काम आजाए रात को भी आजाए लेकिन कई बार उनको ऐसा पता नहीं होता है कि बार बार अगर हम किसी चीज़ को गर्म करके एक्थाती है तो उसकी कैमिकल कमपजिशन चेह ही होती है जो की आगे जाके हमारे श्रीकों नुकसार बजा सकती है और कई बार तो मजबूरी भी होती है कि वो ऐसे बना के जाती है कि दोनों हस्बन बार इफ काम करते हैं आफिस जाते हैं शाम को बच्चों को भी आकर देखना है इसलिए उनको समय रहते हैं सब्यूरी बनाना का टाइम नहीं मिलता है जिसके काणर वो ऐसा करने पर मजबूर होती है लेकिन फिर भी इस एक ऐसी परस्तितियां होती है जिसमें हम इसको दवारा-गर्म करके खाते हैं लेकिन दवारा-गर्म करके खाने में क्या उसकी नुकसान होती है यह आज हम इसको वीडियो में बताऊंगा वो छोटी सी कॉमन सी चीज़ें हैं जो हम आंतर पर गर्मकर खाते हैं और हम उसको भरेलू दोर पर आंतर पर यूस करते हैं कौन सी वस्तों है यह दोर गर्मकर नहीं खाना चाहिए तो उसको जाने के चले शुरू गरते हैं आज का वीडियो दोस्तों खाना काने के समन्द में आज वे बहुत क्लियर कट का गया है कि कोई भी खाना अगर उसके बन्य के एक घंटे के बीतर खाया जाए तब यह उसका जादा लाब मिलता है अगर इसे लेट खाएंगे तो उसका लाब कम और नुकसान होने के चांसे ज़्यादा रहते हैं इसका सीधर साथ है कि हमें मेशा ताजा बोजनी खाना चाहिए अगर मान ली थी है किसी के मजबूरी है आफिस में जाते हैं उनको घर में सुबाई खाना बना के जाना पड़ता है तो उसको कैसे प्रिजर करें या आपको इस वीडियो के लास्ट में बताऊंगा ताकि उसका बेनिफिट आपको जारा मिले और नुकसान कम हो दोस्तों सबसे पहले नहीं पर प्यारता है कि कोकीन ओई अगर हम घर में किसी प्रकार के तेल का उप्योग करते हैं किसी चीज़ को तल के खाते हैं तो जो ओल होता है, इसको एक ही बार उक्यों करें, इसको दोबारा से उसको यूज़ करके, उसको खाने के लिए एसको उूज़ना करें। क्यूकि कुकि कुकिन ओल अगरूम जतना बार वार उसको घर्म करते हैं, तो उसके अंदर गर ट्रांस फेट बन जाता है। दोस्तों ट्रांसपर्ट करें बताता हूं कि ट्रांसपर्ट ऐसा चिपशबा पदार्थ होता है जो कि हमारे अंदर नसों में जाकर जम जाता है, कोलेस्टरों गारा को जम जाता है, इसके कारण आगे जाकर नस्य बन हो जाती है और यह हार्टेक गारा करने के चांसे से करते हैं तो एक ही बार उसको यूज़ करें दोबारा उसको यूज़ ना करें दूसरी नबर पे आता है सर्जुमे परधान आलू यह दोस्तों आलू जो तक्रीबा खास से जम्य बढ़ता है और किचन में हमारे डेली जूज़ रता है लेकिन इसको भी बारवी गर्म करके नह अगर्ति रहता है और कई बार उस का फ़स्तुन कर देखा भी हो गार कई रॉसरे नबर पर आता है चावल यह दोस्तों चावल थो हम आम तो रुपर रात को बनाते हैं और सुपा जूर खाते हैं लेकिन इसको भी ऐसा निकरना चाहिए उसका कारह ही है कि कच्चे चावल के अंदर एक बैक्टिरिया होता है जिसका नाम है बेसिलस सीरस यह बैक्टिरिया कच्चे चावल के अंदर रहता है लेकिन जब इसको पका लेते हैं तब तक तो इसकी ग्रोष नहीं होती है लेकिन जब पका के इसको ठंडा करते हैं ठंडा कई बारे इंडिजेशन या पेट की समस्य सबंदीत प्रॉल्म होने लग जाती है तो चाबल भी दवारा गर्म करके नहीं खाना चालिए आम तो पर हम देखते हैं कि रात को बना के खाते हैं सुबा नाश्ते में खाते हैं तो ये हमारे इंडिजेशन का कारण हो सकता है उससे अगली बात करते हैं उसमें आता है पालक और हरी सबजियां यह दोस्तों पालक और हरी सबजियों के अंदर नाइट्र YouTube नाम करता होता है जब इसको गर्म करके खाते हैं यह हैं नाइट्राइट में कनवर्ट हो जाता है जो की आगे जाके कार्सिनुगनिक यानि कैंसर जैसे भामानी को पैरा का सकता है। आप कुछ लोग बोलते हैं कि जैसे हम साख खाते हैं, उसको जितना जारा गोर्म करके खाएं, पुराना खाएं होता हैं, जारा उसका स्वार आता है, वो आपकी बात ठीक है, स्वार तो उसका आता है, लेकिन बार्म उसको गर्म करने से उसके जो बैनिफिश्चल कत्व होते हैं लेकिन उसका नुकसान के चांद से जारा रहते हैं आप लिए देखत भी होगा कई वर हम जो अगर हाइं सबस्राइब करने क्या दो दिन तो हमारा पेट थेराब हो जाता है फूड समस्रेंद लेकिन जब हम इसको बार बार गर्म करते हैं, तो प्रोटीन की जो chemical composition है, वो बदल जाती है, जिसके कारण उनके digestion करने में हमारे liver को काभी मुशक्कत करनी पड़ती है, तो इस लिए वो खाने में किस्वा कह सकते हैं, भारी हो जाता है, उसको पचाना मुश्किल हो जाता है, तो जितना ज़्यादा आप इसको reheat करेंगे, तो उसकी chemical composition बदलने से, आपके अंदर उबकाईया आना, उल्टी या समन होना, कई बार तो किसे को lose motion में लग जाते हैं, पेट फूल जाता है, अफारा हो जाता है, यह उसी case में होता है, जब इसको बार बार repeat गर्म करके खात जाते हैं, इससे अगला आता है, हमारी सब की मनबसिंद चाए, टी, या दोस्तों, चाए को भी बार बार गर्म करके नहीं पीना चाहिए, तो कि चाए के अंदर मौजूद टैनिस होते हैं, वो हमारे digestion system को काफी बिगाड कर लगते हैं, जिसके कारण बेचैनिया होती है, ग फ्रेश बनाएं, ताजी की हैं, ताजी चाहिए का आपने एक महक है और आपने एक सवाद होता है, अब बताता हूं कि मौल यह किसी के मजबूरी है, वो सुबा खाना बनाके जाता है, उसको दपैर आने का टाइम नहीं है, दोबारा फ्रेश बना सके हैं, रात को आने के ठ खाके महसूस होते हैं, नहीं बना सकते हैं, तो क्या करें? अगर आप सुबा खाना बना के जाते हैं, खास अपर सबजी हैं, तो उसको बचाने के एक तरीका है, कि जब सुबा आप सबजी बना के जाते हैं, तो जब वो ठंडी हो जाएं, उसको तुरंत ही फ्रिज में रख कि उसको एकदम तेज़ हीट पे गर्म ना करें इससे आपके जो लाब जयक तत्तव होते हैं वो नश्वने के चांसेस बढ़ जाते हैं अगर आपको फ्रिज़ वाली चीज़ को निकाल के खाना ही है तो उसको जारा तेज आँच पे गर्म ना करें और उसकी हीटिंग पर सेस्वी थोड़ा स्लोई होनी चाहिए एकदम तेज हीट पे नहीं गर्म करना है इससे उसके पॉस्ट्री देतर नश्ट हो जाते हैं जो कि आपको फाइदे विजयन उक्सान भी पर जा सकते हैं तो दोस्तों यह कुछ एक कॉमन चीज़ें जो कि हम आनतर पर गर्म करके खाते हैं अगर आप इन चीज़ें को ख्या रखेंगे सीधी सी बात है जितना खाना उतना मनाईए ताजा खाईए तब ही आप तन दुरस रहेंगे नहीं तो आगे जाके आपको प्रॉल्म आ सकती है कई लोग पुछते हैं हमने रात को चावल खाएं पिछले कई साथ से खाते आ रहे हैं हमें कोई परॉल्म नहीं हो रही है खीक है अब यह आको परॉल्म नहीं है लेकिन आगे जाके यह आपको प्रॉल्म क्रियेट कर सकता है क्योंकि आपकर डिजेशन पावर देरे देरे कम हो जेगी लिवर को पर इसका साइट प्रैक्स जब शुरू होगे तब आपकर प्रोडम क्रियेट होगी दोस्तों जी ते कुछ एक का महत्वन जान करें आशा करता हूं कि ये अच्छी लगे होगी अभी जानके अच्छी लगे तो मेरे इस वीडियो को लाइक करें शेर करें और चैनल को सबस्क्राइब करें थैंक यू